हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेन Winding की मैक्सिमम स्पीड कितनी होगी और ये डिसाइड करता है डीजीएमएस और ये डिपेंड करता है शाफ्ट के डेप्थ के ऊपर। तो डेप्थ की अगर शाफ्ट 100 मीटर तक है तो मैक्सिमम स्पीड कितनी होगी, 2 मीटर पर सेकंड, और अगर 101 मीटर से 300 मीटर है तो 4 मीटर पर सेकंड, और अगर 301 मीटर से 500 मीटर है तो 5.5 मीटर पर सेकंड, 501 मीटर टू 700 मीटर है तो 7 मीटर पर सेकंड, 701 मीटर से 1000 मीटर तक है तो वहाँ पे स्पीड होगी मैक्सिमम 8 मीटर पर सेकंड, और 1001 मीटर से 1500 मीटर तक है शाफ्ट की डेप्थ तो वहाँ पे 10 मीटर पर सेकंड, और अगर 1500 मीटर से ज़्यादा है शाफ्ट की डेप्थ तो वहाँ पे होगा 12 मीटर पर सेकंड। और ये जो डाटा है डीजीएमएस ने दिया है, तो ये डाटा जो था वो मेन Winding के लिए था। इसके बाद देखते हैं कि अगर सिंकिंग शाफ्ट है तो वहाँ पे मेन Winding की स्पीड कितनी होगी। तो अगर डेप्थ जो है 150 मीटर तक है तो वहाँ पे 1.5 मीटर पर सेकेंड, और अगर 151 मीटर टू 500 मीटर है तो 2.5 मीटर पर सेकेंड, और अगर 500 से अधिक है तो वहाँ पे 3 मीटर पर सेकेंड।